नमस्कार मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ncr क्या है, पुलिस द्वारा ncr कब दर्ज की जाती है, यानी Non cognizable report. अक्सर आप लोग सुनते होंगे कि पुलिस द्वारा किसी अमुक व्यक्ति के खिलाफ थाने में ncr दर्ज कर ली गई है। ncr का नाम सुनते ही आपके मन में कई तरह के सवाल उठने शुरू हो जाते हैं, जैसे कि ncr होता क्या है, ncr का फुल फॉर्म क्या है और पुलिस द्वारा ncr कब दर्ज की जाती है। और इन सवालों के जवाब भी आप जानना चाहेंगे, क्योंकि अगर आपको इन सवालों के जवाब पता होंगे तो कहीं भी यदि ncr का जिक्र या बात होगी तो आप इसके बारे में अन्य लोगों को भी अच्छे से बता पाएंगे जिनको इसके संबंध में जानकारी नहीं है। तो हम बात करेंगे कि ncr क्या होती है और साथ ही साथ इसका फुल फॉर्म भी जानेंगे। भारतीय कानून में अपराधों को निम्न श्रेणियों में विभाजित किया गया है। यह विभाजन अपराधों की प्रकृति के आधार पर किया गया है, जैसे संज्ञेय अपराध और असंज्ञेय अपराध, जमानती अपराध और गैर जमानती अपराध, समझौते योग्य अपराध और असमझौते योग्य अपराध। जब असंज्ञेय अपराध से संबंधित घटना की सूचना थाने में देकर उस सूचना के आधार पर शिकायत दर्ज कराई जाती है, तो ऐसे में पुलिस उस सूचना के आधार पर प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज करती है और उसकी एक कॉपी शिकायतकर्ता को निःशुल्क देती है। FIR दर्ज हो जाने के बाद पुलिस उस घटना की जांच प्रारंभ कर उसकी रिपोर्ट संबंधित न्यायालय में पेश करती है। यदि यही असंज्ञेय अपराध अधिक गंभीर न होकर छोटे-मोटे मामले के अपराध होते हैं, जैसे छोटी-मोटी चोरी, हल्की-फुल्की लड़ाई जिसमें अत्यधिक चोटें या गंभीर चोटें न आई हों, या कोई भी चोटें न आई हों, या मामूली सा झगड़ा आदि। ऐसी घटना के घटित हो जाने पर पीड़ित पक्ष इस घटना की सूचना थाने में देकर शिकायत दर्ज करता है, तो ऐसी शिकायत को पुलिस ncr यानी Non cognizable report के रूप में दर्ज कर लेते हैं। पुलिस द्वारा ncr कब दर्ज की जाती है, जैसे मोबाइल चोरी या खो जाने पर, मामूली लड़ाई, मामूली सा झगड़ा आदि मामूली अपराध। पुलिस द्वारा ncr कब दर्ज की जाती है, इसको हम एक उदाहरण से समझने का पूरा प्रयास करते हैं। जब किसी व्यक्ति का कोई सामान चोरी हो जाता है या खो जाता है, तो ऐसे में जिस व्यक्ति का सामान चोरी या खो जाता है, तो इस घटना की सूचना के आधार पर पीड़ित व्यक्ति थाने में शिकायत दर्ज कराने जाता है। तो ऐसे में घटना की सूचना के आधार पर पुलिस सामान्यतः ncr यानी Non cognizable report दर्ज करती है, क्योंकि ऐसे अपराध की प्रकृति कम गंभीर होती है। ncr दर्ज हो जाने के बाद पुलिस शिकायतकर्ता को इस रिपोर्ट की एक निःशुल्क कॉपी देती है।
अब ncr दर्ज हो जाने के बाद की प्रक्रिया क्या होती है? पुलिस द्वारा घटना की सूचना के आधार पर ncr दर्ज कर लेने के बाद पुलिस मामले की जांच और खोजबीन में लग जाती है। जांच और खोजबीन के आधार पर पुलिस उस घटना से संबंधित रिपोर्ट बनाती है। इस रिपोर्ट को संबंधित न्यायालय में पेश करती है। यदि जांच या खोजबीन के दौरान चोरी या खोई हुई संपत्ति की रिकवरी हो जाती है तो ऐसे में पुलिस उस संपत्ति को कानूनी औपचारिकताएं पूरी हो जाने के बाद शिकायतकर्ता को सौंप देती है। यदि चोरी या खोई हुई संपत्ति खोजबीन के दौरान रिकवरी नहीं हो पाती तो ऐसे में पुलिस अपनी रिपोर्ट में संपत्ति की रिकवरी न हो पाने का कथन कर रिपोर्ट को न्यायालय के समक्ष दाखिल कर देती है। तो दोस्तों, यह वीडियो रही ncr के बारे में। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही लगातार वीडियो की अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।